यस हलो गाईज गुटीन इन टो एवरिवन सारे बच्चे जुटके हैं बच्चों जैसे कि मैंने आपको मेरी पहली क्लास हुए थी उसमें बताए था कि आज कि इस तरिके के कॉशन पूछे हुए हैं दो सिप्ट में आज एक्जाम हुए थे तो जिन बच्चों ने एक्जाम दिया हैं प्लीज वो कमेंट करके बताए कि किस प्रकार के कोशन समा पर आए हुए हैं ताकि हम लोग आने वाले एक्जाम के बारे में हम सोच सकेगी जो हमारे साइस के कोशन ने वो किस प्रकार से बन सकते हैं के लिए यास गुड़ इनिंग तो असोख है प्रियांसु है खुशी है गुजर बोई क्या वात है प्रिंस मोर्या है नेहा है सभी का विलकम करती हूँ बच्चों और बच्चे कह रहे हैं कि एक्जाम जो है थोड़ा टफ था तो टफ देखो टफ हमें कब लग सकता ह है या तो पेपर वास्ता में लेवल का बना हो या तो पेपर में कॉश्चन्स वास्ता में लेवल के बने हो जिस हिसाब से हमने तयारी की हो उस हिसाब से नहीं बना हो या फिर दूसरा रिजन यह हो सकता है कि हमने तयारी नहीं की हो ठीक है फिजिक्स बहुत खराब आई थ खराब इन दे सेंस मतलब खराब का मतलब क्या है आपने यह तो पड़ा नहीं होगा फड़ा पड़ से चुट जाए सब बचे हम देखते हैं बच्चू थोड़ा सकल मिस्टेक हो गया था 27 तारिक वाला रिजल जो है 26 वाला रिपीट हो गया था तो मैं वापस से आपको 27 तारिक वाला रिजल बताऊंगी टोपर और फिर आम 28 तारिक वाला टोपर देखेंगे देन हम अमरी क्लास को स्टार्ट करेंगे बच्चू के लियर हाँ बच्चू लेवल बढ़ रहा है मैं आपको हर क्लास में बोलती हूं कि लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है एक्जाम का तो इसलिए प्लीज अपना लेवल बढ़ाईए ठीक है यदि आपको पढ़ाने वाले है तो आपको करने क्या है आपको पढ़ने ही तो है हम देखते हैं 27 तारिक वाला यानि कि कल का रिजल्ट और कल के रिजल्ट में बचू दो बच्चू के एक समान नमबर है एक हरी राम मिना और एक है ओमकला दोनूं के 35 मार्क्स आये हैं हम रिसाइड करते हैं आज के टोपर कौन है तो यहां पर इन दोनूं के स्लीप है जो है की कौन बनेगा क्रोर पती बनेगा टोपर कलका तो बच्चो इसमें नाम आया है हरी राम मिना का हरी राम मिना मैं 27 तारिक मैं वापस बतादी हूं कि लुट सकी हुआ है ढ़े हो संहां तारीक को बहुत बहुत बदाया खरीरामिना को फिर अठाइस तरीक की बात करें, तो बच्चों 28 तरीक में दो बच्चों के सेमाक्स आए हैं, अभिशेक और पंकच तो हम देख लेते हैं कि यहां पर 28 तरीक वाले बच्चों में दोनों में से कौन जो हैं, वो तोपर विसाड होगा, यह अंपर कोईब एकम पट्च उठा लेते हैं तो हम यह उठा लेते हैं देखे हैं कि कौन टोपर होगा आज का लेवल हाई गया है बिलकुल लेवल हाई शेसेख तो अभी शेकिंग तो अभी शेक को हम फटा पट से questions लाएंगे यहाँ पर आप लोगों को answers देने हैं बच्चे ठीके जैसा कि बच्चे बोल रहे हैं 12 का base कब से start होगा तो 12 का base जो है वो I think बहुत जल्द start होने वाला होगा एक बार सबसे confirm कर लिजिएगा ठीके जैसे ही 12 board के exam खतम हो जाएंगे बच्चु वैसे ही 12 का base start हो जाएगा Yes तो फड़ा फट से exam analysis कैसे करेंगे राहूल कुमार जी मैंने आपको क्या बोला कि जब तक आप जो है मुझे नहीं बताएंगे कि question कि type क्या आया है तो प्लीज जिन बच्चु का exam आज हो गया है फर्स्ट और सेकंड सिप्ट में उसमें science के जो question आपको याद है किस तरीकी के question पूछे हुए है आप प्लीज कमेंट करके बताएंगे तो मैं आपकी help कर पाऊंगी तो जब तक आप questions बेजे मुझे तब तक मैं जो है याँ पर कुछ questions आपके सामने लेकर आउंगे और आपको फड़ा बट से जो है कल की तरह revision करना है क्लियर यस फड़ा फड़ से आजाईए बचों एक बार session को सब लोग like कर दीजे क्योंकि आपको बता है मैं क्लास बहुत शानदार हो रही हो अभी देखने जो भी comment आएंगे वो हमारी question के ही question answer होंगे क्लियर जो paper में पूछे गए question में उसमें आपको बताया कि question answer यही से आने वाले है हो सबता है कि उसका लेवल थोड़ा जादा हो और आपने तयरी उस हिसाफ से नहीं क्यों इसलिए आपको टप लग रहा होगा बाकि यह सा कुछ नहीं है क्लियर thank you so much तो देखें यहां पर question है बचो हमारा question है हमारा question है हमारा पहला कि यदि रग्त में शरक्रा का स्थर बढ़ जाता है तो किस हार्मोन का स्थरा होता है आपको बताना है कि यदि हमारे ब्लड में सुगर का लेवल बढ़ जाता है तो हमारी ब्लड में सुगर लेवल को कम करने के लिए कौन सा हार्मोन जो है वो रिलीज होता है ठीक है कमले स्वर्मा जी फड़ावर से करेक्ट आंसर दीजे आप लोग ठीक है हाँ लेवल हाई आया अरे ठीक है मैं समझ गई लेकिन अब कौशन भी तो टाइप करके बेचो तम मुझे पता चलेगा कि आया क्या है वास्तम में अच्छा तवकाते की स्पीड क्या वात है लेकिन क्या हार्मारर रिलीस होता है इंसुलीन की में गया एक लेकिना बात करो तो बचू लिसा है यह समहासे यही का हर्मान को में यूइस करती है और बोलता है आप बताना है कि कौनसी ऐसे बिमारी हैं जो एक विक्ती से दुसरे विक्ती में नहीं फैलती है पहला अप्सन है डेंगू, सेकंड है सकर्वी, थाड है टाइफाइट, चोता है बच्चो वुपिंग काप या फिक कुकर खासी फटापर से बता दीजेगी यहां पर कौन से बीमारी जो है वो इंफेक्शियस नहीं है इंफेक्शियस नहीं है बच्चो मेही दियाव से बात कुरू डेंगू की तो डेंगू किसे होता है डेंगू होता है बच्चो वाइरस से किसे होता है वाइरस होता है और मेही दिया बात कुरू बच्चो सकर्वी तो सकर्वी जो है यह किसकी कमी से होता है यह होता है विटाम विख्टिरय की वजएसे होता है चुए यह रोग बैक्तिर्या वारी बैक्तिर्य वायरस या फिर फंकस क्या होग वह सारे के सार्व एन्फेक्षेस होंगे तो इनप्र भूण से हो जाएगा हाँ बिल्गूल कोई से भी विटामिन की कमी से हमें किसे भी विटामिन की कमी से होने वाला रोक दे रहा हो बचू वो जो है इंफेक्शियस नहीं होगा किलियर बच्व मैं आप से बात करूं तो यहां पर सिलीप या फाइलेर ईडार करमे के कारण होता है किसके कारण होता है तो फास्ट जो है वह मारा करेक्टांस रोजएगा नेक्स कशन है बच्व किससे प्रतिरीक्षा के लिए दिया जयता है वे बिसीजी वेक्षिन इस प्रसक्राइब की और ऊपिजिःmarkets यह करते। अम संनी के और अप्र सब्सक्राइब करCool, खाले वार्तिएंस वार् tsv क्या होता है you Libra माइको बेक्टिरियू क्या है माइको बेक्टिरेँ मगें चुक्ष्य क्वेशन है बच्छों हमारा कि PC culture किसका उत्पालन और उत्पादन है PC culture is rearing and production और पहला है पक्षियों का बड्स का सेकर्ड है फिस्ट का थाड़ है उन देने वाले जानवरों का वूल इल्डिंग एनिमल्स या फिर चोता है इंसेक्स का तो आपको पता है कि PC culture में हम किसका इदिन करते हैं बच्छों मचलियों का आदन करते हैं बड्स के इदिन को हम क्या बोलते हैं इसके इदिन को हम और नि हमारे प्रेक्टन रोजएगा या पर सेकन क्या होजएगा PC culture PC culture में क्या आती है फिसेज आती हैं तो मसलीक के पारलान होー industrie को हम क्या बोलते हैं PC culture बोलते है सेकन जो है वो अमारे करेलिक्टन हो evolve कि जाता है रेसम किसे प्राइब करता है और निथो लोजी जो है अरे हाँ बेटा मैं कौशन्स पहले करा चुके हूं दिकत कहा आ रही है पहले कौशन्स मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहती हूं कि मैंने पिछले जितने भी आपको मेरी क्लास जब से स्टार्ट हुई है तो जब 27 और आज आपके एक्जाम होने वाळा था तो 27 तक मेरे को जितने भी कॉशन्स आपको करवाने थे जितने टोपिक कि एक्जाम में आने वाले बचु में उनसे लिए सारे कोईशन्स आपको करवा चुके हूं तो इसी लिए जितना पढ़ रहे हैं उसको प्रॉपर टाइम पर रिविजन हो जाए वह बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है मैं आपके लिए मानलो कि आज बहुत ज़्यादा अ जितना पढ़ रहे हैं जिसका हम रिविजन कर पार रहे हैं जो हमसे कोईशन सोल पार है वह हमाले जादा इंपोर्टेंट ह ही क्लिए तो बच्चों यहां पर मैं से बातकुर रेसमगर जोsecond की बढ़े तो यह define कहता यहान्स और न मारे रोयत और हम्या प्र्रीदाइ केंटों कैजव का यूज हम किस प्रकार से मैनियोर बिनाने में है मैं रिए आप से बात कुछ इस प्रोसेब हम बोलते हैं वर्मी कम्पोस्टिंग बोलते थो फर्स्ट जो हमार हम्हार क्रिक्टान सो जाएगा फर्स जो है वो हमारा क्रेक्टांस रोजएगा बच्व नेक्स है कि कोर्ट से प्राथ किया जाता है यानि कि कोर्ट जो है यह क्या है किस से प्राथ किया जाता है मेरे आप से बात को तो बच्व कोर्ट जो है यह नारेल के फाइबर है क्या है एक प्रकार के तंतु है जो हम न आप लोगों के यह अभी राज प्लीज मतलब एक कमेंट को बार बार रिपीट मन कीजिए आप मुझे एक बार बताए तो सही कि आज की आज की जो स्रिप्ट में कॉशन हुए बचू उसमें किस तरीकी के नुमेरिकल पूछ हुए है अगर आप मुझे नहीं बताएंगे तो किमिस्ट्री में भी है बहुत सारे निमेरिकल तो फिजीकस में भी है बचू तो एक बार मुझे बताएंगे तब-ो मैं आपको बताओंगेना अंकित कुमार कहाने कि प्लांट के मेल गेमीड मेंस यह प्लीज एक वर पूरा सही से लिखने कि बताएं प्लांट के मेल गेमेira उनको क्या बोलते हैं तो आपको पता हैं कि बच्चु यहांपर प्लान्ड के अंदर इन्डर शो बंते हैं पॉलन ग्रेंस बंते हैं पॉलन ग्रेंस गैज़、 पैंफिसर में बनते हैं नेक्स है कि मिजली पेदा करने के लिए जो कोंसे अगशा होती है Think आपको पता है जो हली जो कोंपारो पेदा करने के लिए विचालत Dil recruit होती रिंटिज nam show औरुकशी होलतReg एस पुझेजय RED विच्छ से बच diferencia का तो आपको पता है कि यह सोलर को किसमें चेंज करता है यह सोलर को से बात करो यह सोलर एंटर्जी को यह बदलता है तो हमें पुछ आए कि सोलर से लेक्टिकल कौन बिनाता है तो क्रेक्ट टांसर क्या हो जाएगा थर्ड क्या हो जाएगा थर्ट दरपन और दरपन और आप लेंस की बात करें न कि दरपन और लेंस से कुछन पूछे वे थे ठीक है मैं आपको बता दूंगी किलियर पता है नहीं चल रहा है एक जूलिया आप मतलब questions को या तो आप सई से नहीं बता पा रहे हैं या फिर आप questions कुछ और बता रहे हैं और मैं answer कुछ और बता रहे हूँ तो correct answer हो जाएगा बच्छो हमारा third कौन सो जाएगा? third जो है correct answer हो जाएगा next time biomass में सामिल नहीं है आपको पता होगा बता हो сюда biomass एक्षल में होता है यह बहुत ही pretty simple है biomass का मतलब यह होता है Tam 25 के बात कि नहीं डाहे हं living में आपको स्कूल कहों आता है डेड़ हो जाता है तो क्या बनता है बच्चू बावमास बनता है तो इसमें सारे के सारे कौनसा मेटर होता है बच्चू इसमें सब के सब के अंदर कौनसा होता है यहाँ पर कार्वनिक पदात होता है तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा क्रेक्ट आंसर हो जाएगा यह और एंथर दोनुं ओप्सन में थे तो क्वेशन को सई सरी प्रेजेंट करों न तब मैं बता पाऊंगी तब मैं बता पाऊंगी यार बच्चो आप मतलब बिल्कुल मतलब सैटिस्फाइन नहीं हुआ क्या है अब लोगों की कोईशन से करेक्ट आप सोजाएगा बच्चो थड़ क्या हो जाएगा थड़ फिर देखें बच्चो नेक्स कोईशन कोईशन है नेक्स कि मेंडल दोरा आज्यन किये गए एक मोनो हाइबिड क्रोस के एफटू फिनो टाइप का अनुपाद क्या होगा टो आपको बताई बच्चो मेंडल की मेरी आपसे बात करू है इस ने दो इसके दो एक्स्प्रेमेंट बहुत ज्यादा फियमेशन है एक तो कॉनसा है इसका मोनो हाइबिड है और डूसरा इसका है डाइ हाइबिड को लिए तो एक तो हो जाएक का ना अटिवरीड में क्या तो यहां पर जब आप 1-2-1 को दो टाइम करेंगे तो आपके पास क्या जाएगा इसका कालेक्ट आइंसर आजएगा तो यहां पर जब चाएगा पर जाएगा इसका क्या है तो आपके परण दो परकास क्या जाता है आपको यह बताना है कि जितनी भी लाइट पोदे के पास आती है उसका कितना प्रतिस्थथ भाग पोदे प्रकास एंसलेशन में यूज़ करते हैं तो what percentage of the energy of sunlight falling on leaves is converted into food energy by plants तो मैं आपको बदा दूँँ यहां पर सिर्फ एक परसेंट बाग जो है यह किसमे काम आता है बचू यह आता है फोटो सिंतेसिस में और फोटो सिंतेसिस के दोरा पोदे क्या बनाते बचू ग्लुकोस बनाते हैं क्या बनाते हैं, इसलिए पोदे जू होते हैं यह कैसे होते हैं यह होते बचू सौप ऑलसी कैसे होते हैं, सौप होते हैं, अटोडोग होते है हमारा करेक्ट रंसर हो जाएगा और अंसर जो है वह एक परसंट हो जाएगा के लिर तो सेकंड जो है वह करेक्ट रोगा फिर देखें लेक्ट कोशन बायो मांस सब ज्यादातर संदर्वित करता है अब यह बंशो कौन आते हैं तो प्लांट एनिमल माइक्रोनिजम इन सब के लिविंग इन सब यह म्रत भाग होते हैं वो मिलकर बायोमास बनाता है है और यह जनरली कॉंसर मेंटर होते हैं कार्बनिक पदार्थ होते हैं तो यह पर जैनरली क्या होगे बच्छों यह जाद ही मतलब डाउट हो रहा है बच्छों कि आप लोगों के लिए ऐक बात बजा दो एक्चुली अलगलेक स्िप्ट में एक्जाम होंगे तो जरूरी नहीं है कि अभी जैसे आज वाली सिप्टम में यदी लाइट से ज्यादा कोशन आये हैं तो अगली वाली सिप्टम में भी कोशन कहीं से भी बन सकता है पूरी की पूरी साइन से जुझान बन सकता है कि लिए बच्चों को हमारा कर्शन है कि पाइटताइंतर की सबसे चोटी एकाई है स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ दे एकोसिस्टम इस आपको बताना है कि क्या है पहला आयन मंडल आयनो स्पेर बच्चों सेकंड डियावाइस ताल मंडल यानि कि लिटो स्पेर ऑफ्सन थाड़ है जीव मंडल वायर स्पेर और चोटा है बच्चों मिजो स्पेर तो आपको पता है कि पाइटताइंतर में एक कोई लिविंग यूनिट तो होने चाहिए यान आपको बताना है कि पाइट अंजर के समुझे को क्या बोलते हैं सेट ओप एको सिस्ट्रम को हम क्या बोलते हैं अब इसे को कोर्स काव मिलेगा मतलब क्या बोल रहा हूं ओके मैं कोसिस करूंगी कि जब हमारे कल क्लास हो तब उसमें सारे टोपिक्स रिलेटेड कोशन आए क्लियर जब हमारे कल क्लास होगी तब मैं कोसिस करूंगी कि सारे टोपिक्स रिलेटेड कोशन आए क्लियर तो बच्चो यहाँ पर आम बाद करें तो इसकी जो समुचे है इसको उम क्या बोलते हैं वायों बोलते हैं यानि कि बहुत सारे ecosystem जो है, यह मिलकर क्या बनाता है, setup ecosystem का मतलब यह है कि कोई ऐसे मतलब पैर्स नहीं है दो ये दो से अधी को किस्रम को जो ग्रूप है या वो स्पेस जो है बच्चो हम उसको क्या बोलते हैं बायों बोलते हैं तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा correct answer हो जाएगा बच्चू first क्या हो जाएगा first आप लोग hard hard करते रहो मुझे पता ही नहीं चलेगा कि कितना hard आया है बच्चू please question को सही तरीके से represent करो clear तो यहां पर correct answer हो जाएगा बच्चू हमारा first क्या हो जाएगा next है कि कोसी का विबाजन के समय केंदर के अंदर द्रश्यमान DNA के थ्रेड है आपको यह बताना है कि जब कोसी का विबाजित होती है तो उसका जो नुक्लियस होता है उसमें नुकलियूप्लास्म होता है उसमें क एंदर द्रवे में दागे के समान क्या होती बच्चू structure होती है तो वो क्या होते हैं आपको पूचा है कि डेने ट्रेट इपेर इंसाइड नुक्रेस एट टाइम उप सेल दिविजन उनको इंगा बोलते हैं या फिर उनको हम सेंटरल्स बोलते हैं या उनको हम एस्टर्स ब प्रचार प्रचार करो और प्रचार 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 करने का ज्यादा भी रस्या में चले जाए इस तो बच्चो । सci है जब कोशी का विभाजन होता है तो यह किस में convert हो जाते हैं क्रोमोजोम में यह convert हो जाते हैं क्लियर तो correct answer हो जाएगा बच्छो हमारा 4 कौंस हो जाएगा 4 जो है यह हमारा correct answer हो जाएगा फिर देखें बच्छो नेक्स कॉशन कॉशन यह है कि मनुश्य के autosome के कितने जोड जो है इसके जोड़े होते है 22 जोड़ी 22 जोड़ी क्या होते है autosome होते है तो यहापर हमारा correct answer क्या हो जाएगा autosome के कितने जोड़े होते बच्छो 22 जोड़े होते है तो second जो है यह हमारा correct answer हो जाएगा गलत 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 बच्छो आपसे क्या पूचा है आपसे पूचा है आपसे पूचा है बच्चु, यहाँ पर की मनुशे के और जोड़े होते हैं? और हमारा और जोड़े होते हैं? तो यहाँ पर हमारा कर्根िरण सरंन्स रुजाएगा बच्चु, आपको बता है मिन आपको कल भी बता है कि कोशन रिपीटेड हो गया तो यहां पर हमारा आंसर हो जाएगा बच्छो फर्स्ट क्या हो जाएगा फिर आपको बता है फिर फिलेंट ग्लास में किसका यूज करते हैं बच्छो हम यूज करते हैं प्रिजम का किसका यूज करते हैं और आपको पता है कि प्रीज में से जब हम लाइट गुजारता है तो बच्चों प्रीज में जो है इसको साथ रंगों में विवाजित कर देता है सात रंग मे इसको विवाजिट कर देता है इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम मॉलते हैं color dispersion इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम color dispersion बोलते हैं इसको हम wordwy sappan बोलते हैं clear तो हमारा correct answer कौन सो जगा fourth जो है? यह यह हमारा correct answer हो जाएगा फिर देखे बच्चो नेक्स कोशन आपके पास है कि रासाइनी ग्रूप से जल होता हैं केमिकली वोटर का फोर्मेशन कैसे होता है तो उस आजार पड़ी दे आप इसका आंसर देंगे पड़ाओं में कफच्टन वाले सारे कोशंस आया थे ऑजब में ऐसे कोशन आपको करवाई थी थी अप्लोग के सबset यह गलत आते थी मैंने आपको ऊई कोशन करवाई था हैं जिसमें मैंने CFI प इसा कोशन करवाई था घिक है तो LED और CFL में comparison करने वाला मैंने कथा नैसर संदिजन वाला question करवाए था ना तब बच्चे क्या बोले थे कि नहीं मैं ऐसा नहीं पूछा जाएगा मतलब आप ही decide करते हों कि मैं ऐसा नहीं पूछा जाएगा और फिर बाग में जब question नहीं बनते हैं तब आप decide करते हों कि मैं पेपर बोर टाफ आए था है ना तो बच्चो हम पहले लेवल का पड़ते हैं ताकि बाग में हमारे को दिक्कत नहीं आए देखिए बचो में और आपसे बात करूँ तो पानी यह कैसे बनता है एक रासानी रूप से क्या होगा बच्चो यह क्या होगा एक क्या होगा एक औक साइड होगा हमारा क्रेक त्रानस के हमारा एक हैं कर एक करने कुछ अइसा कुछ है कि जह क्टर की वस्तु अइस्वा टो कि नहीं को सब्सक्राइब को पता है यहां पर क्या होता है बहुत उचाई से पानी गिरता है बच्चू आपर क्या लगा होता है तर्बाइन जो है वह मेकेनिकल एनर्जी को किसमें करते हैं एलेक्डिकल एनर्जी डीमे चेंज करता है तो हमारा क्या हो जाएगा हमारा क्या है बच्चू देखो यांत्रि गुट द्रृट्स को किसमें करता है विद्यो तमें करता है हमारा क्रेक्ट टांसर हो जाएगा बच्छों क्या हो जाएगा फिर एक बच्छों क्या बोलते हैं यह पूछा गया है अरे पूछा गया तो है लेकिन पूछा हुआ क्या है क्या पूछा है उतर लेंज के बारे में यह बता है ठीक है यहां पर पहला है बेकिंग पाउडर तीसरा है कास्तिक सोडा बच्छों चोता है रेड ओक्साइड आपको बताना है कि यह क्या करता है आपको याद होगा बच्छों जब हम क्या करते हैं जब हम क्या करते है बच्वो मैं इसको बोलते हैं स्लेक्ड रिलाइम क्या बोलता है इसको हम बीचिंग पाउडर का यूज जो है बच्वो यह पेपर इंडिस्री में भी होता है इसके लावा जल Kolos इसका यूज होता है ठीक है अमले का पियेज तो आपको पते हैं आमने सोरेंसन की पड़ी है बचो और वहां पर यहां पर यहां पर यहां पर में आपसे बात करूँ तो यह इसका प्लिचिंग पाउडर हो जाएगा कार्सिक सोडी को में की सब union कार बेकित कार्ड़ सिस्कों बछू किसको आपको इसको बोलते हैं okay स्लिधा यह तो अब आए विटामीन एका राशनीनाम होथा है बचो टोको फे रोल ल क्या होसा है तोएक तो प्रक फेरोल होता है तो ये चीज़ में आपको पहले ही बता ही है कि सारके सारे विटामिन के रसानिक नाम आपको पता होना जाए ठीक है विटामिन E का रसानिक नाम होता है टोकोफेरोल क्लियर तो अब हमें क्या पता रगना है बचू हमें पता हुए विटामिन के बाकी जो विटामिन से उंके रासानिक नाम क्या है आज हम को पता है बलैंढ़ का पी स्थ आपको पिएघ बट का पी सेवन पॉएंट फोर होता है तो क्रेक्टान्स हो जाएगा बचू यहां पर हमारा फर्स कौन सूज़एगा फरस जो है वह हमारा करेक्टर मोजाए गाँ अब यह कहने के खेट में से कौन से ग्चेट से निकलती दान एक सारे के उप्योग में आपको बता थे अब देखो जामित के खेट का मैं ना के खेट का मतलब जब आप कर पांई होंब आप पानी का मतलब दल्दल होगा और इसने आपको यहाँ पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर मैं बात करूं द्रश्टी दोस्ति निवहाणाना में किस का उपयोग करते हैं चाहर में येए पर जाने वाली बंबन अपको यहां पर दिया वहा है यह अपको दिया वहाँ औको स्यांकिटो आपको दिया बचू किलिया तो यह अपर बता दीजे फटावड से हाँ अरुन कुमार जी एक चुरी आप सही कहे रहे हैं बट सबको थोड़ी ना पसंद आती है कि बहुत सारे बच्चे क्लास देखते हैं लेकिन जरूर थोड़ी कि सबको क्लास पसंद आये कोई ज़रूर नहीं है तो बचु मैं भी आप से बात करूएail को बता है कि कौनसी है बढ़ा सकते हैं और नैट्रोजन नहीं लगबख होती है बहुत और वहत कम कर िबहुत है no पर हमारा पर हमारा सी क्या हो जाएगा सी जो है वो परेक्ट रोजेगा फिर नेक्स है कि मनुष्य मस्तिस्क में सी एसेप की मात्रा कितनी होती अमाउंट परेक्स क्या हो जाएगा परेक्ट रोजेगा हमारा करेक्ट रोजेगा 106 हमारा सेकंड क्या हो जाएगा सेकंड जो ही हमारा कि रिकन्स हो जाएगा सिंदूर का रासानिक सुत्र है chemical formula और तो वार इस आपको बताना कि सिन्ने बार कोई हम क्या बोलते हैं और यह होता है Mercuric Sulfide क्या होता , mercuric sulphide कोई हम पहलें ,, यह हो जाएगा Mercuric Sulphide , तो correct answer हो जाएगा हमारा कर्यक्त टांसर हो जाएगा हमारा बच्छो Mercuric Sulphide , 2nd जो है हमारा correct answer हो जाएगा , फिर देख्ञें , Qešan 9 ने बच्छो हमारा , जिम्निमें , कौनसा एक अन्वासिक रोग है आपको बताना है कि कौनसा जो है वो जैनेटिक डिजीज है जो कि पेरेंट्स से उसके बच्चों में आती है है ऐसे बताना है कि कौनसे डिजीज जो है जेनेटिक डिजीज है बच्चे रो रहे हैं कियरे की पेपर बहुत हाड आए है इतना रोना इसलिह आ रहा है क्या कि मैं आपको बार-बार बोलती थी बच्चों पढ़ लो पढ़ लो सुनता को ने हमारी हैं सुनते तो हो नहीं तो क्या होगा correct answer नियाँ पार sickle cell anemia यह एक परकार का जनेटिक डिजीज है यह जहाए बेक्ट्रिया से होने वाला डिजीज है एड्स जहें बचू आपको पता है ही वाईरस होता है यह ही वाईरस होता है क्लियर की妹 302 सबस्का इसको फ्लास्पोर्इम नर्मादर गोन व् rolled चाहरी वेक्टवणा वेक्टर हम एक और त्ट कीम facility सबस्का है फ्लास्प। जाती हैं प्रोड़ नेक्स कोशन नर के लख्षम देने वाला गुंड सुत्र है लब करेक्टर आपको बताना है कि आपको इंडरेटली यह बताना है कि जो लड़का होता है उसमें कौन सा क्रोमोजोम होता है तो उसके लिए कौन सा क्रोमोजोम है या फिर 22 क्रोमोजोम है या फिर 21 क्रोमोजोम है फटापट बता दो फटापट बता दो रोने की कोई बात नहीं है हो सकता है हमारा पेपर आसान नहीं गया हो इससे हमें सीख लेने की जरूत है ठीके इसे हमें सीख ल तो बच्चों आप जैसे लोग ही करते हैं ठीक है ऐसा तो है नहीं आप जैसे बच्चे इसलेक्ट होगा तो जो पड़ा ही करेगा वह जीतेगा ठीक है वह सक्सेस होगा अधसे बात करूँ तो नर के लक्शन देने माला OK saंज यहां पर Y chromosome कोहई क्रोमोसोम फ्र माला हो जाएगा यह नर क्रॉमोसोम यह नर करेक्शन देता है नेक्स्ट है कि बचो निम्न में अक्री गेसु का सम्मू है फॉलोविंग इस ए ग्रूप औप इनर्ट गेसे तो आपको पता है मैं इदी बात करूँ तो बचो अथारवा वर्ग जो है अंतिम वर्ग जो है वो अथारवा वर्ग है बचो इसमें कौन गोंसी गेस है इसमें हो जाएगी हीलियम इसके लाव हो जाएगी नियोन बचो इसमें हो जाएगी आर्गन क्रिप्टों जिनोन और रेड़न ठीक है तो यहां पर यह सारी के सारी गेसे आपको याद रगन यह सा कुछा जाएगा हीलियम, नियोन, आरगन, क्रिप्टोन, जिनोन, रेडोन तो हम जेक कर लेते हैं यहाँ पर मैं बात को बचू हाइडोजन नहीं होती हैं दूसरा है रेडोन, हीलियम और आरगन तो यास बिल्कुल करेक्ट आंसर बचू यह हमारा करेक्टांस हो जाएगा ठीक है, यह एक कॉशन टाइप किया था, यहाँ पर यह बच्चे कॉशन जो है इसमें नाम भी तो लिखे बेजो कि क्या नाम आ रहे हैं इसमें यह तो यहाँ पर हमारा करेक्टांस हो जाएगा भाचू, 2nd क्या हो जाएगा, 2nd इसमें नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है ठीक है नेक्स से परचू, डॉट्स ब्रोiveness का समन्व किसे हैं तो मैंने आपको बताए », डॉट्स का समन्वां जो है बचू, वह टीबी के डाइरेक्ट ऑब्जर्वेशन ट्रीटमेंट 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 शोट मेथर्ड कोर्स क्या हो जाएगा शोट मेथर्ड कोर्स तो यहां पर आपको याद रहना है डोट्स की मेरी बात करूँ या फिर आपको बात करूँ करें यहां सब्सक्राइब साफ करें इसको प्रोपर लिया था एक पर आप टाइप करके बहुत है लिन की सिंगारे ना आप पता है कि pro यह स्रॉंगन होंगा मनोश्य मनुष्य का गुर्प्ल सुत्रराइश गश्या द्वी सूत्री आरेने से डबल स्टेंडेड आरेने से या फिर तीछा है एक सूत्री डियने से बच्छो सिंगल स्टेंडेड डियने से या फिर चोता है द्वी सूत्री डियने से डबल स्टेंडेड डियने से तो आपको बताना है कि मनुष्य का जो क्रोमोसोम है वो किसका ब इसलिए 1953 में इनको मिला था nobel prize मिला था जिलिए तो मनुष्य का क्रोमोसोम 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 भात करूवगा रहे क्रोमोसोम कि वह पता है यह बना हूँ बना हुथा डीएने और प्रोटिन से मिलकर बना हुथा है और DNA जो है बच्छू DNA जो होता है ये क्या होता है DNA जो है बच्छू ये double standard होता है कैसा होता है ये 2 सुत्री होता है आपने इस तरीकी का diagram जो है वो देखे ही होगा तो correct answer क्या हो जाएगा अच्छा conductivity ग्याद करनी है ओके ओके वेरी नाइस बहुत बड़ी है क्या वेटा तो देखें यहां पर हमारा correct answer हो जाएगा उच्छू फोट क्या हो जाएगा फोट जो है हमारा correct answer हो जाएगा एक बार आपके पास आउंगी जब आप मुझे question को वापस से करके बेजना में आपको बता दूंगी ठीक है बिलकुल सही है आप लोगों का answer में समझ गई question क्या पूच्छा है फिर next है बच्छू next है मारा next है मारा यहाँ पर बच्छू यह काम करना यह number बेर करना आप जिस आपको पता हो तो सर्फ देखते रहेंगे यहाँ पर आप लोगों के क्या question पूच्छे जा रहें नेक्स से बच्छो मारा next है मारा निमलिकित में से सत्या कतने विच ओब दे फॉलोविंग इस एक करेक्ट स्टेट्मेंट बेंगली रंग का तरंग देदरे सबसे कम दता आ अबरती नंतम होती हैं wavelength of red color is maximum and frequency is frequency is minimum आपको बताना है कि कौन और से स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है या फिर और समके वल उड़ी जो है वो करेक्ट है या फिर only भी करेट है या फिर नन अब इस जादा आरा है कोई देखर नहीं हम कल सारे सवाल जो है हो physics के लेकर आएं कोई बात नहीं है फिर दीख्ये फिर देख्ये ஒ हा बिल्कुल सही बात है बच्चो मैं अपसे बात करूं तो हम क्या जमाते हैं हम इसको जमाते न में विद्य करूंड में क्विबी ओर करूंड में जमाते हैं लाल का तर hall देरे कर क्या हैं बड़ता हुआ क्रश्ल है इसका मतलब यह तो कंफर्म होगे अभी रेड की मेक्जिमम है और वोईलेट की मिनिमम है तो ऐसा ही कह रहा है हमको ऐसा कह रहा है कि लाल का तरंग ने दे अधिक्तम जब की बेंगने का सबसे कम तो है यानि कि लाइन के आगे आगे वाला पॉर्सन जो है जो है वो तो क्या मानुपाति होगीESE की फ्रिक्वेंसी डाल होगी से नुए-ट कर र hell कि तो यहां पर हमें बोला हैं क्या तो ओगी मिनिमम होगी हमें मिनिममत और यहीं होगी मेजिमम होगी क्या हमें ऐसे बोला है क्या लेमें है और आइस इन तो हमारा इस més टाक निख सएधों किलियर यह हमारा कोईस्टन जो है कि क्या हो जाएगा backing नेक्स बचू किसको उर्जा का प्राथ सुरत केते हैं किसको उर्जा का प्राजुरत बोलते हैं कि सबसे पहले हमको उर्जा का आएंश से यह सब्राप्न होती है प्रिति में की क्लास कब होगी I have no idea ओके तो करेक्ट आंसर होजएगा बचो सेकंड क्या होजएगा सेकंड जो है वो करेक्ट आंसर होजएगा फिर बचो हमारा नेक्स है नेक्स हमारा ये है कि नेतर परत जो प्रकास के प्रति सवेंदन सिल्टा दरसाती है लेरो पाई वीच फोटो सेंसिटी होता आपको पता है कि प्रकास के प्रति सवेंदन सिल्टा कोन दरसाती बचो वो दरसाती है रेटिना क्योंकि रेटिना परी क्या बनता है प्रतिविम ब इसको खनता है तो और इसको चांच करता है यहां पर टीकर्ट आपने काइन इसको करता है तो करेक्सर हो जएगा हमारा थर्ड क्या हो जएगा थर्ड यह म愛ण है जो घ्र आपने ओक्साइगा पिर नेक्स गौशलियगा तेजाबी वर्षा का और तो नाइटोजन और क्या हो जाएगा नाव था इसे मिसरा कोई सर्मा कुछ बेज़े थे बचू वह एक बार क्वेशन मुझे रिपीट वापस आप टाइप करके बेज़े तागी मैं उसका सोलीशन आपको करवाँ एक बार एक बार कॉशन जो है वह वापस से बताया था कि मैं आप लोगों का सोलीशन करवा सको फिर देखे बचू नेक्स कोशन है कि टाइफाइट बुखार का कारण है आपको पता है टाइफाइट बुखार का कारण जो है गंगु भाई देखी की नहीं देखी बुखार तो वहां गे-भाई जो है चलत की जो है एक टाइफाइट बच ग्रू आपको पता होनु जो है जो हमने नेक्स होटाइट रहें सब्सक्राइट के नीमें कई उसल्पी करत tu pants होगा और घिक्रेक्ट एगा बच्छू नेक्स कोशन सब्सक्राइट एग दाट्टू जिसका 5G हमimizi 2 खालोपिं फ्री रिगारी को दो मुखों की 수가 लिगा नियरता है लिए पृदाप को रूपता हैं को यहाँ पर फ्री निम्र में से कों प्राथमिबोगता है को सितीज्र के और किया है मतलब यहीं संद्सट्टक केता है लिए thickasking होगता है बच्चो पादप को जो खाएगा वो क्या कलाएगा साकाहरी होगा और साकारी जो होगा वो ही क्या होगा प्राथमी को बोगता होगा क्या होगा प्राथमी को बोगता होगा यानि कि उत पादप से हमारी जो खातिया स्रंगला है वो किसके तरब चलती है बच्चो प्राइमरी statement for salt is आपको बताना है कि लवण के लिए सत्य कतन कौन सा है एक यह आइनिक होता है इस एलेक्टोलाइट कमपांट सेकन है इसमें दनाइन कता घेना ही होता है इस पॉजिटिव एंड नेगेटिव आइन बच्चो थार्ड है sodium chloride एक लवण है sodium chloride is a salt बता दो फटा बटसे salt के लिए कौन सा statement जो है वो correct है कौन सा statement जो है वो correct है सिर्के का pH क्या होगा बच्चों सिर्के का pH जो है एक मिनट टेक्निकल टिम प्लीज इस कमेंट को थोड़ा रोक के रखे रिशे सर्मा का कमेंट आ रहा है यस यस बिल्कुल बच्चों इस question का answer देख लेते हैं तो आपको बता है कि यह आयनी compound होते हैं बिल्कुल क्योंकि यह अमलोग और स्यार्ट से बनते हैं तो यह आयनी compound होता है इसमें धनान और इनान दोनी होते हैं बच्चों यह sodium chloride एक लवण है यह पर हमारा correct answer क्या हो जाएगा बच्चों यह पर हमारा correct answer हो जाएगा C क्या हो जाएगा आप देखें यहां पर हम बच्चों question लेता है question यह कि किसी चालक में 150 Ohm का प्रतिरोध उत्पन करने के लिए यानि कि हमको एक conductor दे रहा है बचु उसका प्रतिरोध आर कामान कितना दे रहा है और फिर है उत्पं करने के लिए 5 मीटर तार की जरुत होती है, पांच मीटर तार यहां पर दे रहा है, बैच लंबाई हमको दे रहा है, पांच मीटर ठीक है, पांच मीटर जो है, वो लंबाई दे रहा है, और फिर कह रहा है कि, तार की, यह दिखा यह नहीं दे रहा है, यार, तार की, यह क्या मान दे रहा है कुछ, I think 0.5, 0.5 into 10 to the power, into 10 to the power 6, minus 6 है, I think तार की तरीजा बोल रहे होंगे, जहां तक मैं समझ पारे हूं, यहां पर तार की तरीजा जो है, वो हमको दे रहे हैं, 0.25 into 10 to the power minus 6, तो आपको ग्याद करना है कि प्रतिरोधता क्या होगी, तो प्रतिरोधता क्या होगी, सही बात है कि नहीं है, अरे यही है क्या, अरे यही है या फिर नहीं है, आपको प्रतिरोधता जो है, वो ग्याद करनी है, बच्चु क्या मैं सही बोले हूं क्या आप लोगों को, क्या मै में 150 ओम का प्रतिरोद उत्पन करने के लिए 5 मिटर तार की जरुद पड़ती है तो तार की त्रीजा इतनी है अरे सर्मा एक बार कमेंट कीज़े क्या मैंने जो लिखी है वो सारी चीज़े सही है क्या Yes Okay Okay अब देखे आपको क्या पुछा है यहाँ पर L रो पुछा है बच्छों पधरतेरोद पफुचे तो बहुत ही आसाल है आप लोगों को मैंने बताया था इसा तो आपको क्या ग्यात करना है तो रो इस एक पॉल टू क्या हो जाएगा ner progress अ अंगरे क्ले को तर में उसमाने जब होगा तार्फ यह होगा वोंग एंड से क्या होगा एक गोलाकारी तो होगा क्या होगा इस तरीके से योगा तो उसका शेतरबिल क्या होगा उसका शेतरबिल क्या होगा बच्छो यहां पर एक तरीके से व्रत्यकारी तो होगा जैसे तार का एंड जो है उसको हम अनुप्रस्ट कार शेतरबिल लेते हैं तो शेतरबिल क्या होगा पा पटा 457ड़्ब आवाल तो क्या हो जाएगा करेंगी तो यहाँ पर जब इसको आप solve करेंगे तो बच्चो आपके पास क्या जाएगा answer आजाएगा ठीक है यहाँ पर आपका जो है बच्चो क्या जाएगा correct answer जो है यहाँ पर आप solve करेंगे तो इसका answer जो है वो आप लोगों को मिल जाएगा clear अच्छा सिलिंडर का एरिया आएगा क्या यहां पर बच्छो इसको सॉल कर लेना आंसर आजाएगा आप लोगों को क्लियर फिर देखे बच्छो नेक्स कोशन है कि मानव जिनोम में गुंसुद्र की संक्या कितनी होती है नमबर और प्रॉमोदोपे इंहीमन जिनोम ही बच्छो आपको बताना कि जिनोम जो है कि लिया आप से बात करूं तो नेखो ने बेटा में यहां यहां थोड़ी पेटुऊंगी कि यार इतो, Calculation है, Calculation फोड़ी बहुता आंसर आज आएगा, गजब करते हो यार आप लोग तो, Genome जो है, यह क्या होता है, Heploid Number of Chromosome क्या होते है, Heploid Number of Chromosome होते है, Heploid Number of Chromosome जो है, इसको हम क्या बोलते है, इसको हम बोलते है फिर देखे बच्चो नेक्स कॉशन कॉशन है हमारा नेक्स्ट विद्यो चुम्बग में काम आने वाली धातो कौन से है मेटल यूज रिन इलेक्टो मेगनेट्स आपको बताना है कि विद्यो चुम्बग बनाना के लिए कौन से धातो यूज माती देखे बच्चो नेक्स कोशन नेक्स कॉशन आपको बताना है कि कौनसा जो है वो पायस का उदान है बच्चों आपको बताना है कि following is an example of immersion पहला है तेल का जल में मिलाना याने कि mixing of oil in water या फिर second है जल का तेल में मिलाना mixing of water in oil तो बच्चों दोनों प्रकार के 20 जो है वो बन सकता है तो याँ पर हमारा correct answer हो जाएगा correct answer क्या हो जाएगा बच्चों हमारा first हो जाएगा फिर next question है कि pencil का lead बनावा होता है ना मोटा दर्शन खोटा वाला काम है या बट ठीक है आपको बताना है कि pencil lead जो है किसका बनावा होता है pencil lead जो है किसका बनावा होता है फटापट बता दू यस एक बार comment को start कर दीजिए प्लीज अच्चों यहां पर pencil का lead की में जी बात करो तो यह किसका बनावा होता graphite का बनावा होता है clear graphite का बनावा होता है यस यह नया question है क्या रिशे सर्मा का नया question है क्या दो मीटर लंबा एक ताड जिसकी त्रीजा दो इंटो दुसकी गात माइनस चार उस ताड मुत बनावाला प्रतिरोध का मान गयाद कीजिए यह question पिछला वाला से अलग लग लग रहा है yes मैं करवा देती हूं एक बहुत यह आसाने बच्चों इस इक्वल तो आर ए अपोन एल हो जाएगा इसी को इसी में आप मान रखे solve करोगे तो बच्चों इसका answer आजाएगा आप लोगों का एक ही question को दो तरीके से पूछा हूआ है ठीक है दो तरीके से पूछा हूआ है आप लोग जो है correct answer कर सकते हो ठीक है तो बच्चों हमारा second फिर बच्चों next देखे question question है कि भूग तता प्यास के केंदर मस्तिस्की के किस बाग में पाय जाते है hunger and thrust centers are found in which part of the brain तो आपको पता है कि भूग और प्यास को निंतन करने वाले केंदर जो है scientific name भी पूछे हुए थे क्या अगर पूछे हुए है तो मैं बिल्कुल करवा दूंगी कोई दिक्कर नहीं है तो बूग तता प्यास के केंदर मस्तिस्की के किस बाग में पाय जाते है वच्चों hunger and thrust centers are found in which part of brain तो यह होते हैं वच्चों हाइपो थेलेमस में कहाँ पर होते हैं हाइपो चेलेमस में तो हमारा correct answer क्या हो जाएगा फोर्ट जो है यह हमारा correct answer हो जाएगा फिर देखे बच्चों next question question हमारा यही कि बेक्टिरिया चनक संक्रामक रोग जिसका संक्रामक लेंगिक संपर्क से फेलता है आपको बतन है कि इसमें से कौन कौन से डिजीज जो है बच्चों वह जो है किसके द्वारा फेलती है sexual contact के दारा फेलती है sexual contact के दारा एक वेक्ति से दूसरे वेक्ति में फेलती है स्वास्त तवच्चा का pH अपनी skin का pH पुचाएं अपनी skin जो है बच्चों उसमें क्या पाई जाते है salt होते है बच्चो यहां पर एड्स चो है ये भी sexual context से होता है सिफलिस भी होता है गोनीडिया भी होता है तो correct answer क्या हो जाएगा 4th जो है ये हमारा correct answer हो जाएगा फिर देगे बच्चो next question question है हमारा next कि मनुश्य नेंतर में पाए जाता है अब ड्री भी उथा लिन्स बोलता है हम इसको पाएग कोनवेस लेंस बोलते है तो यहां पर हमारा correct answer क्या हो जाएगा 3rd हो जाएगा 3rd जो है वह हमारा correct answer हो जाएगा फिर देखें बच्चो next question बहुत लेवल आgriffल से पढ़लोटसी दिविजन कर लो नेक्स है मेगनिशियम का अप्यों कहाँ पर होता है मेगनिशियम ये यूज दिन तो आपको बता है मेगनिशियम जो है बचु ये कलोरफिल में होता है इसलिए कलोरफिल में क्या होता है इसलिए पोदे क्या करते है प्रकास अंसलिशन करते है फिर बचु नेक्स आपको बता यह मलेरिया का लख्सन नहीं है, करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा, फोर्ट कॉंस हो जाएगा, फोर्ट जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, फिर बच्छो नेक्स है, एसे परदाट की बनी होनी चीए, जिसका गलनांग कम हो, हाँ, बिल्कुल विकास जी के बिल्कुल सई कमेंट आ रहे हैं, बिल्कुल विकास जी यहाँ पर सई कमेंट कर रहे हैं, यहाँ पर कह रहे हैं कि बई, मतलब इनकी बात से तो ऐसा लग रहा है, हाँ, एक क्वेशन ऐसा भी था, जिसमें कोई बस चलना प्रादम करती हैं, तो उसका वेग 60 मीटर पर सेकंड हो, टाइम 5 सेकंड हो, तो बचो तुवरन कुछा है, तो आसान है ना, यह तो बहुत ही आसान है, इसमें तो क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, बस चलना प्रादम करती हैं, तो प्रादम भी क्या हो जाएगा, जिरो हो जाएगा, तो आपको बता है, V is equal to U plus 80 हम गति का प्रथम समीकर लगाते हैं V is equal to U plus 80 तो U तो 0 हो जाएगा प्राइरम में चलना प्राइरम के के तो U तो क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा V जो है बचो आपको दे रखा है V का मन आपको 60 दे रखा है अपको टाइम दे रखा है फी देकिए बच्चू नेक्स ग्जाशन इसका धैक्ट आअप्रा हो जाएगा हमारा सेकंड कौन सु षर्ण हो जाएगा नेक्स कॉशन है बच्चू हुमारा कि लेक होता है लेक क्या होता है, जन्तु उत्पास होता है, पादु उत्पास होता है, कवाग उत्पास होता है या फिर ये एक परकार का लार्वा होता है, फटा बट बता दो, फटा बट बता दो बच्चू, करेक्ट आंसर क्या होगा? फटा बट बता तो बच्चों correct answer क्या होगा हाँ बिल्कुल हमंत लेवांसी ने बिल्कुल correct answer बताया है बकरी का scientific name अच्छे scientific name भी पूछ रहे है बच्चे यहां पर exam के इंदर बिल्कुल सही है बच्चों यहां पर मैं बच्ची यह बात करू। लेख एक प्रकार कर क्या है बच्छों ane इंसेक्ट है यहां पर in-set क्या होता कैंविल होता है तो यहां पर हमारा correct answer क्या हो जाएगा एक जनतव उतपाद हो जाएगा पिद बच्चों next question पर नास्पति यह क्या होता है यानि कि जिसमें ओविल से सीड बनते हैं बिजान से बीज बनते बचूँ अंडशे सफल बनते हैं अब बनते हैं और यह वह दो जाएक आप नहीं तो आपने बात नहीं किया वह बच्चे एक बार बात कर लेना सर से ना मिल जाएगा कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर एपिस इंडी का जो है बच्चू यह क्या है यह क्या है रेसम कीट है या फिर लाग का कीट है या फिर मदु मगी है इसका अंसर क्या हो जाएगा बच्चू फोर्स हो जाएगा फिर देखें नेक्स कोशन कोशन हमारा है कि किसको प्रकरदिक खाद का कर्णा बोलते हैं आपको बताना है कि कौनसा जो है कौनसा जो है कौनसा जो है वो मेटल नहीं है आपको बताना है कि कौनसा एक दियावा जो है वो मेटल नहीं है फटापर से बता दो कौन सा दिया वाई जो है वो metal नहीं है फटाबड से बता दो देखे यदि मैं बात कुरूँ तो लोहा भी दातू है तामा भी दातू है वचू जिंक भी दातू है तो correct answer क्या हो जाएगा? हमारा correct answer हो जाएगा 3rd क्या हो जाएगा? 3rd जो है हमारा credit answer क्या हो जगा हमारा credit answer हो जगा यहाँ पर 3rd क्या हो जगा यह fourth option कई आ रहे में आप लोगों के अरे D नहीं होगा Be仔 जिक जो है यह एक metal है यहाँ पर sulphur जो है यह नोन वेरी गुड किसी अम्लिक की AdS pointe sud 시ены तो पी च क्या हो 스ौ बहुत ब्चन कौशन है बच्वेट कामेंट देख लेती हूं आपको ऑपको बिभया की सप्साइं आपको दिया वहा है एज प्लस आयन की सांदरता दीवी आपको दसकी काद माइनस चाल तो आपको मैंने बताय होगा आइधिंक जब हमाली मेरतन क्लाशेश चली थी या फिर वैसे भी मैंने आपको बताया था कि बचू हाइडरोजन आयन की सांदरता हमको दे रहे हैं तो हम प सबया तो मइनस और माइनस फॉर ऊंडवार्ण चेंर मालों्य आजाएगा ने ऊंड़ उनकताइगा भी याज और फिर 100% कितना होता है फटापड बता दो फटापड बता दो आपको अबैसे एक सुंदा जी आपको मिल जाएगा हो सकता हैं आपने सर से कॉंटेक्ट नहीं किया हो या फिर सर ज्याधा विजी हो तो ऐसे टैंसे लेने की कोई जरूत नहीं यह बिल्कुल भी है ना यहां पर इसमें सिशा या पुछ बहुत का 0%, कितना होता है, एक परस startup करेक्टटर रोजाएगा, हमारा फर्स्ट, क्या होजाएगा, फर्स पिर्स जो है, यह हमारा करेक्टनर हो जाएगा, पेडिया बचू, टेली ग्राम अरे, बनी पर प्राइब कर देरा होगा आपको डिस्क्रिप्सिन के इंदर वहां पड़ जाकर आपको मिल जाएगी के लिए फिर कोशन है कि बचू कांसा जो है मिस्टर दातु होती है ब्रॉंजी जैन अलोई आपको बताने कि कांसा जो है यह किस-किस दातु की मिस्टर दातु है मेधी आपसे बात कुरू बचू एक हमारे पास होता है ब्रास इसको हम क्या बोलते है पितल बोलते है इसको हम क्या बोलते है पितल में क्या होता है तामबा और जिंक होता है क्या होता है एक हमारे पास होता है ब्रॉंज क्या होता है ब्रॉंज जिसको हम क्या बोलते है कासा ब इसमें होता है लेड और तीन चाहिए बाद करूँ होता है यह सारे के सार आपको याद रगना है तो यहां पर मैं बात करूँ तो बचू ब्रॉंज में क्या होता है ब्रॉंज में कॉपर और टिन होते हैं क्या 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 होते हैं तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा सेकंड जो है यह हमारा क्रेक्ट आंसर हो जाएगा फिर देखे होमोजीनेस नो सिगनल क्या बात कर दी नो सिगनल आना अब नहीं आएगा ठीक है ब्लेक ब्लेक जिन्दगी का काला अधिया अठाइस तारीक अरे बचो आज साइंस दे भी तो है मैं तो बूली गई थी हाँ बहुत बढ़िया दिरज कुमार मेरा पढ़ाए हुआ एक भी एक पर अलोय जो है यह एक मिक्षर है और विशे दो प्रकार के होते हैं तो अलोय जो है बचू यह प्रकार का कौन सा मिक्षर है यह होमोजीनियस मिक्षर है क्लियर तो यह पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा एक समानी मिक्षर हो जाएगा तो थर्ड जो है यह हमारा करे यह आप कॉश्चिन समझ में नहीं आ रहा है ऐ सई से थाइप करें के बे बताया थो था निलात होता है भाट तो बताया है बाता है बोलकुल अब बहुत सारे बोल रहे हैं कि कॉशन नहीं आए वो इसलिये क्यूंकि आप सोचों कि मैं में 2-3 दिन की क्लास से सारे कोशन आजाए तो इंपोसिबल है ठीक है इससा नहीं होता बच्छो प्रोपर सारी क्लैसेश अटेंड करने पड़ती हैं तो करेक्ट रांस हो जाएगा हमारा थर्ड क्या हो जाएगा कोई सबसे हमारा क्रेक्ट रांस हो जाएगा तो किस ने की enorme तो सबसे किती रोबोर्ट टोपने की थी आप सबको पता है फृॉट जो है दातू और अदातू जो इसका कर्क्रेक्टरांस हो जाएगा अब कॉल्शन है कि एक मनुशय में 644 एक इस बंसुतर पाए जाते हैं तो यह किसको बताते हैं पशो यह बताते हैं टार्न सिन्ड्रॉम गो कुसको बताते हैं χोमाली स्प्रेस एक 30 iron system को जो हैं तो first जो है यह अमारा correct answer होजेगा फिर next बच्चो अमले की दात्यों के साथ अभीकृया करने पर कौन सी गेस मुक्ष होती है तो आप सब लोग जो है ग्यानी है आप सब को बता है कौन सी गेस मुक्ष होती है hydrogen gauge जो है यह मुक्ष होती है नेक्स से बेकिंग सोडा को किस नाम से जानते हैं तो आपको पता है इसको हम sodium bicarbonate या फिर sodium hydrogen carbonate के नाम से भी जानते हैं फिर नेक्स से प्लस्टर और पर इसका सूतर क्या है तो जब हम gypsum को गर्म करते हैं CSO4.2S2 को तो क्या प्राफ्थ होता है जिब्सम पराप्त होता है क्या होज़ेगा CSO4.2S2 क्या होज़ेगा CSO4.2S2 प्रबला में कौन सा है आपको मैंने करवा रखा है क्या होता है नाइटेकम होता है क्या होता है क्लियर फिर देखे बच्वों नेक्स कोसिन na bleaching powder का इस्तेमाल नहीं होता है तो आपको पता है खादे चीजु के पर रख्समार नहीं होता है वेपर इंडेशि में होता है पेजल को कि ट्राइट करने में होता है क्लोरोफों में होता है तो करेंक तानसर होजएगा हमारा थ् सब्सक्राइब ऑंबरें Stephen एक seulement अमरा है कि कि किसके होते हैं तो अकि करऽे अस्य Maddo सुटियूम लवन होते हैं फिर प्रदास्य साहवुन में ईस्णit क्यों एथेनॉल का यूज होता है ठीक इस चुनि में मैं ど pues निम्हुने मोइसे are ौइत या संबंदीत नहीं नहीं है दीरज कुमार जी यहां पर कॉशन जो हैं वो टफ ही आते हैं ठीके ना हाँ मैं बहुत इजी कॉशन करवाती हूं एक्चुली इसलिए करवाते हैं क्योंकि सब करवा रखा है तो इसलिए इजी लगता है ठीके लेवल बढ़ भी सकता है जो मैं पढ़ा रही हूं उसका लेवल बढ़ भी तो सकता है अब मैंने आपको प्रतिरोध लंबाई शेत्रपल उनका समन बता रखा है तो बच्चा इतना दिमाग तो खुद को चलाना पड़ेगा ना कि यह सुत्र हमको लगाना है यह सुत्र हमको हमको भी करने पाथती है थोड़ी मेन थंग को भी करने पाथी है यास तो क्या होगा होगा और आपको पताना कि डी ने से समय समन नहीं न घो न होलते हैं दो नॉं को समयलितरूप आप साइब नूकलिक दोनों को समिली दूपसम क्या बोलते हैं दोनों को समिली दूपसम बोलते हैं नुकलिक एसिड बच्चो यहां पर डिने जो है इसमें प्यूरीन जो होता है वो एडिनीन होता है बच्चो इसके लावा क्या होता है इसमें गौनीन होता है पिरमीडिन की में बात करें तो इसम से समंदित नहीं है दीने से समंदित कौंसा नहीं वच्छो यूरेशल जो है वो आरने से समंदित है तो करेक्ट असफिक्य और हो जाएगा सेकंड जो है या हमारा था प्लकुल सबस्राइब कॉंसा वजेगा Hind तो फिर देखिये सेट डेक्ट समुच फिर रज़े किस रुधीर समू का विक्ति सारजनिक प्राप करता होता है दूरिंग ब्लेड ट्रांस्विजन पर्संस विच ब्लेड ग्रूप आर युनिवर्सल डिस्टिप्रेंट्स आपको बता है कि ए भी ब्लेड ग्रूप जो है बचुछ बतातो फटाबट से में यह दिया आपसे बात को तो बचुछ स्वसन में पहला प्रोसेस होता है स्वसन के अंदर पहला प्रक्रम होता है जिसका नाम है इसमें क्या होता है स्वसकrous को तीन सैंटिसन ने जिया था था उन्यकी नाम हें एंबिडन इनके शान है मेर हॉफ क्या है मेर हौफ और क्या हो जाएगा बच्चू पार्नस च क्लिए तो बच्चो तो यहां पर बच्चु क्या होजएगा, इसके नाम पर इनको क्या बोलते हैं, हम EMP pathway भी बोलते हैं, तो correct answer क्या होजएगा, correct answer होजएगा, बच्चु, first फिर देखें बच्छो नेक्स कोशन कपास के रेशु का स्रोथ है आपको बताना है कि कपास के रेशे जो हैं वह हमको कहां से प्राप्त होते हैं पहला option दिया है बच्छो बस्त रेंशे या फिर पीर सिस्ध है या फिर लिफ ऑपको बता है कि कहांसे प्राप्त होते हैं को सीड होते हैं क्या होते हैं जोदपुर वालु को मेरा राम राम यास् मैं हूँ तो करेक्ट और होजेगा बचू सेकंड क्या हो जएगा सेकंड जो ही हमाँ करेक्शन है बचू हमाँ सब्सक्राइब करता है तो जब बलेट सुकर बढ़ जाता है तो कौन सा हार्मोन रिलीज होता है सब्सक्रिप्सें लेना है कहां से क्या हगा तो सब्सक्रिप्सेंब लेना है तो बतaggi दिक्क वाली बाद नहें मतलब किसका लेना है कौन से सब्सक्रिप्स शब्स टौन करते हैं तो आपको पता चल जाएक तो देखें यहां पर यह टेस्ट ले रहो है मेरा पहले DNA का फुल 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 फु पिछ देखे बच्ष क क्या वंद है कि इसके ची I得 Weеры मैं आपको बढ़ा था तबच्ष में नहीं जिसमें देखोए इसरा को पंधता था याा वे फुट्व oriented current flowing in metallic wire and potential difference across the its end was first of all given by आपको बताना है कि यह जो voltage है बचो यह जो दारा प्रवाइथ हो रही है इनके बीच में समन जो है यह किसने बता है था तो यह समन जो है बता है घ्लेंट से भी आया था क्या कोशन आया था फटा पट से लिखके बताओ इसका तो आपको बता है लोंगेस्ट ग्रंथी ऐसा पूचा है मानव लोंगेस्ट ग्रंथी ऐसा नहीं पूचा होगा बेटा ऐसा नहीं पूचा होगा यहाँ पर वी प्रपोस्टन लाई बच्चो यह किसने बताए था ओम ने बताए था ऐसा किसने बताए था बच्चो ओम ने बताए था ठीक है तो सेकंड को बच्चो नेक्स कोशन है कि परावर्तन के निमनुसार क्या होता है परवतन के नेमानुसर क्या होता है यह आपको बताना है तो देखें यहां पर according to laws of reflection पहला है आपतन कोन परवतन कोन के बराबर होता है या फिर चार गुना होता है दुगुना होता है या आदा होता है तो आप सब को पता है परवतन कोन के क्या होता है तो यहां पर हमारा correct answer क्या हो जाएगा फिर देखें बच्चो नेक्स कोशन की में आप से बात करूँ तो उतल दरपन काम में लिये जाते हैं आपको बताना है कि convex mirror art used in बच्चो हमारी लगबग 8-45 तक क्लास लेगी देन 15 मिनिट तक आपकी जो भी प्रोब्लम है वो मैं सुनूंगी देन हमारे जो कलके कोशन आएंगे उसी पर बेस्ट होंगे ठीके आप लोग बताएंगे मुझे कि आपको किस तरह की requirement है क्लास के तो मैं कलके जो सेडूल में हमारे questions रहेंगे वो उसी पर बेस्ट रहेंगे ठीके तो लगाता है 10 मिनिट तक बने रही है फिर मैं आपकी प्रोब्लम भी सुनूंगी जब तक आप आप 5-6 देते रही है पड़ से comment करके बता दो फटा पड़ से बता दो इसका answer उतल दरपन कहां पर काम में लेते हैं उतल दरपन का मदलब आपको यह समझना है कि बच्चो यह आउतल लेंस के समान काम करते हैं जो आउतल लेंस होता है उससे प्रतिपिम जो है वो कैसा बनता बच्चो सिधा बनता है और आबासी बनता है तो आप देख लो यहां पर तोर्स तो होगा नहीं यहां पर वान की हेड लाइट भी नहीं होगा बच्चो सेविंग दरपन के रूप में यानि कि यहां पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फटापट बता दो यहां पर उतल दरपन का यूज जो है बच्चो वो कहां पर होगा फिर बच्व नेक्स कोशन हमारा यह है कि एक गट्रा पेसी डायफ्राम जो मानुनेतर में पुतली के साइज को नियंतित करता है क्या कहलाता है और डार्क मस्कुलर डायफ्राम इंदे सब्सक्राइब को नियंतित करता है तो करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा फिर देखें नेक्स कुशन हमारा यह है कि आउतल लेंस के दौरा बना परतिविम होता है फटा पट से बता दो मैं आपको बता है कि आउतल लेंस बातिविम होता है वास्तिविम और उल्डा पट वार्वासि OR अ वर्दित magnified है यह आवर दित हैं यहाँ पर और फिर कह रहा है कि सीधा आवासी और साइच में बिंदू से छोटा तो क्या होगा फटावड से कमेंट कर दो कि यहाँ पर किस परकार का जो है बचो यहाँ पर किस परकार का जो है बचो में दिया आप से बात करो तो प्रतिविम जो है बचो वो कैसा बनता है सीधा बनता है वर्चुल बनता है और कैसा बनता है कैसा बनता है फटावड से कमेंट करके बता दो d बस्तु से कैसा बनेगा छोटा बनेगा एक बार confirm कर लेना आप लोग ठीक हो सकता है कि आवर्धित वाला हो एक बार confirm कर लेना correct answer में 4 लगा रही हूं एक बार next question है बच्छों हमारा कि निमन में से कौन सी प्रकरिया अन्यय से बिन है कौन से प्रक्रिया जो ही वह अन्य से बिन है आपको बताना है कि विच ओप दे फॉलोविंग प्रोसेश इस डिफ्रेंस फ्रॉम अधर बहला है बार्फ का पिगलना मेल्टिंग ओफ आइस सेकर्ड बचू लोहे को जंग लगना रस्टिंग ओफ आइरन बचू थर्ड है यहां पर बचू आपकी सारे के सारे भूतिक परिवतन है तो यहां पर हमारा क्या हो जाएकगा हमारे क्वेशंट आज यहीं तक रहेंगे अब आप लोग के समयशा बता दीजेए फिर क्लास को थोड़ा साथ जल्दी फ्री कर देंगे ठीक है फिर आपकी जितने भी प्रोब्लम से मैं आपको कल जो है उनका सोलिशन दे दूगी ठीक है तो फटाबड से बोली आप लोग आप लोग फटाबड से नहीं आंसर फोर्ट नहीं होगा बच्छो आंसर जो है वो सेकंड होगा क्रिस्टलाइजिसन को जनरली हम लोग जो है क्रिस्टलाइजिसन को जनरली यदि ऑप्संस ऐसा दे रखा है कोई की क्रिस्टली करण के अलाव बागी सारे बहुतिक परिवतिन है तब हम क्रिस्टली करण को रासानिक परिवतिन मानेंगे लेकिन यहां पर हम इसको कर क्या हुआ अब आपकी प्रोब्लम्स कहांगे सारी की सारी अच्छा अब एक बार क्लियर कर दूँ मैं आप लोगों को आप लोग जैसे कि बता रहें कि पेपर का लेवल थोड़ा तफ था ठीक है तो एक बार तो आप लोगोंने पड़ी रखा हैं सारी चीजे एक बार तो देखूंगी कि कौन कौन से क्वेश्चन जो है वह आये हैं और देन फिर कल जो हमारा सेसर रहेगा बच्चु वह उसी पर बेस रहेगा और मैं उसमें ज्यादा तर आप लोगों के निमेरिकल्स लेकर आऊंगी ठीक है इसके लावा आप लोगों को और कोई दिक्कत हो तो बोलिए लेवल थोड़ा टाफ करना है वेरी गुड बहुत कल लेवल टाफ रहेगा अपना ठीक है कुछ ऐसा नहीं है कुछ भी नहीं आया क्लास से अपनी सारी क्लास से जाके देखे आपको पता चल जाएगा ठीक है ठीक है नॉर्मल कोईशन एनल जैसे क्या बोल रहा है अभी से एक पता है तिरको एनल जैसे क्या होते हैं कुछ भी बोले जा रहा है कभी गभी तो तुम ऐसे इंग्लिस लिखते हो ना खुद को भी पता नहीं रहता है पताओ फटापट से क्या-क्या समझ आप लोगों को थैंक्यू में हो गया हाँ आज के एक्जाम के कुछ बचू ने कुछ कुछ लेकर आया है वो में आपको बताए भी है बाकिया में खुद एक बाद देखूंगी आप लोग बताते तो हो नहीं को आदा दूरा बताते जो फिर केते कि मैं यह भी आप्षन था वो भी और आप यह दी कौशन में गडबड कर दोगे तो फिर आंसर तो इदर दो हो गई ना इदर दो होगई ना बिलकुल होगा लेवल तफ था मैं चेक कर लूँगी कल अब हमारी जो नेक्स क्लासिस होगी वो उसी पर बेस्ट होगी तो टैंसल लेने की कोई जरुद नहीं है लाइव क्लास हमारी हमेशा ही साम कोई रहेगी साथ बज़े रहेगी ठीक है और कोई दिक्कत है चलो आज के लिए इतना ही मैं खुद पेपर को अनलैसिस करूंगी बच्चो और उस पर बेस्ट हमारी कल की क्लास होगी ताकि आगे आने वाले जो पेपर से बच्चो के वो अच्छे से हो सके आज के लिए इतना ही थैंक यू सो मच गूट नैट सभी को